यो मामेवम असम्मूढ़ो जानाति पुरुषोत्तमं स सर्वविद भजति माम सर्वभावेन भारत। नमस्कार मित्रों। मित्रों, ये जो श्लोक है भगवद गीता के पंद्रहवें अध्याय का उन्नीसवां श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है, यो माम एवं असम्मूढ़ो, अर्थात जो मुझे इस प्रकार से ज्ञानी, जानाति पुरुषोत्तमम, अर्थात जानता है पुरुषोत्तम, स सर्वविद भाजती माम, अर्थात वह सब जानने वाला भजता है, सर्वभावेन भारत, मुझे सभी भावों द्वारा हे भारत। तो श्री कृष्ण अब अर्जुन को समझाते हैं कि ज्ञानी जो मुझे जानता है ऐसे पुरुषोत्तम, वह सब जान लेता है और मुझे सभी भावों से भजता है। तो श्री कृष्ण के इस कथन को समझने के लिए आपको सबसे पहले ये समझना होगा कि हम जिस जीवन को जी रहे हैं उसके पीछे कुछ मूल प्रेरणा सभी के लिए होती है। तो इस संसार में हर किसी के लिए अपने जीवन जीने के पीछे का एक क्यों होता है कि मैं अपने जीवन को क्यों जी रहा हूँ, और ये जो विशिष्ट कारण होता है वह वास्तव में वो होता है जो कि वह व्यक्ति मानता है कि इससे मुझे संतुष्टि प्राप्त होगी। तो वह सोचता है कि मुझे इससे संतुष्टि प्राप्त होगी, इसलिए मैं अपने जीवन को ऐसे जीऊँगा। तो वास्तव में जो उसका मूल उद्देश्य है जीवन जीने का वह है संतुष्टि की प्राप्ति, किंतु अपनी मूर्खता में वह इस संतुष्टि की प्राप्ति को किसी और से जोड़ देता है और फिर जो है संसार में संघर्ष करता है उस बाहरी वस्तु को प्राप्त करने के लिए। तो ये जो बाहरी वस्तु को प्राप्त करना है ये किसी के लिए मनोरंजन हो सकता है, अन्य किसी के लिए ये प्रतिष्ठा हो सकती है, किसी के लिए ये धन हो सकता है, किसी के लिए शक्ति हो सकती है और किसी के लिए कर्तव्य हो सकता है या कुछ और हो सकता है। इस प्रकार से कुछ भी ऐसा हो सकता है जो कि वास्तव में व्यय है, जो क्षर है, जो नष्ट हो जाएगा, किंतु व्यक्ति इन्हीं के पीछे जाता है और सोचता है कि इनको प्राप्त करके मुझे संतुष्टि प्राप्त होगी। तो आप उदाहरण के लिए ऐसे ही मान सकते हैं कि देख लीजिए, जैसे कोई ऐसा व्यक्ति हो सकता है जो प्रतिष्ठा को इस प्रकार से माने कि प्रतिष्ठा जो है वह मेरे जीवन का लक्ष्य है। अब ये जो व्यक्ति होगा जो कि प्रतिष्ठा को प्राप्त करना चाहता है, उसके मन में फिर प्रतिष्ठा को प्राप्त करने के लिए बहुत से प्रश्न उत्पन्न होंगे। वो सोचेगा कि अच्छा मैं प्रतिष्ठा कैसे प्राप्त करूं, अच्छा मैं किसी पद को प्राप्त करूंगा तो मुझे प्रतिष्ठा प्राप्त होगी, तो मैं किस पद को प्राप्त करूं जिससे मुझे प्रतिष्ठा प्राप्त हो। फिर प्रश्न उठेगा कि अच्छा इस ये जो पद है इसको मैं कैसे प्राप्त करूं, या और प्रश्न उठेंगे कि अच्छा ये जो पद है इससे जो प्रतिष्ठा मुझे मिलेगी उसको मैं कैसे भोगूं। तो इस प्रकार के प्रश्न उठेंगे। अब ये जो प्रश्न है इन प्रश्न से जुड़ करके फिर अन्य प्रश्न उठेंगे कि अच्छा ये पद जो है ये अधिक प्रतिष्ठित है या वो पद अधिक प्रतिष्ठित है, ये जो प्रतिष्ठित पद है इसको मैं कैसे संभाल के रखूं, इसको मैं कैसे अपने साथ में रखूं, या कोई और तो ऐसा नहीं होगा जो कि इस प्रतिष्ठित पद को मुझसे छीन ले। तो इस प्रकार के अलग-अलग प्रकार के प्रश्न होंगे जो कि उस व्यक्ति के मन में उठेंगे। तो व्यक्ति ने सोचा कि ये प्रतिष्ठा जो है इससे मुझे संतुष्टि मिलेगी, और इन प्रश्नों के द्वारा उसके मन में वास्तव में असंतुष्टि ही उठी। तो जो मूल मूल जो लक्ष्य था वो तो था संतुष्टि की प्राप्ति, उससे एक गलत अवधारणा के द्वारा उसने प्रतिष्ठा को जो है उससे जोड़ लिया, और फिर प्रतिष्ठा से पद को जोड़ लिया, और पद से फिर जो है विभिन्न विभिन्न प्रकार के प्रश्न उसके मन में उठने लगे। तो ऐसे वास्तव में हम इस जीवन में फंस जाते हैं और हमारे मन में विभिन्न विभिन्न प्रकार के प्रश्न उठने लगते हैं जो कि हमें फंसा देते हैं इस संसार में। मूल जो हमारा है, जो मूल प्राप्ति हमारी है वह तो है संतुष्टि, किंतु हम संतुष्टि को तो प्राप्त करते नहीं और ऐसे जो है फंस जाते हैं इधर उधर। तो जो ज्ञानी होता है वह इस बात को समझता है, वह जानता है कि संसार का जो परम लक्ष्य है वह है संतुष्टि की प्राप्ति, और संतुष्टि की प्राप्ति होगी जब मैं परमेश्वर के साथ में जुड़ जाऊंगा, क्योंकि वह ही है जो कि प्रेम का सागर है, करुणा का सागर है, वह ही है जो कि संतुष्टि अपने आप में है, स्वयं में संतुष्टि, और वह ही मेरा मूल स्वरूप भी है। तो ऐसा जो व्यक्ति होता है जो कि ज्ञानी होता है वह इन सब आलतू फालतू के प्रयासों में नहीं लगता है, वह सीधा संतुष्टि की प्राप्ति की ओर जाता है और ईश्वर का भजन करता है, क्योंकि पता है कि ईश्वर से ही संतुष्टि मिलनी है, किसी अन्य से संतुष्टि नहीं मिलनी, क्योंकि बाकी सब कुछ जो है वह अक्षर है, नष्ट हो जाएगा। केवल परमेश्वर ही है, परमात्मा ही है वह जो कि अक्षर है, जो कि नष्ट नहीं होगा। वह ही है जो कि अनंत प्रेम है और अनंत संतुष्टि को हमें प्रदान कर सकता है। तो इसलिए वह व्यक्ति जो होता है वह इस प्रकार के प्रयासों में नहीं लगता और सीधा जो है ईश्वर की प्राप्ति में जाता है और ईश्वर को सभी समय पर भजता है। तो जब वह ईश्वर को इस प्रकार से भजता है और ईश्वर की प्राप्ति में ही जाता है तो उसके सभी प्रश्न जो होते हैं वह अपने आप उसके उनके उत्तर उसे प्राप्त हो जाते हैं। उसके मन में प्रश्न उठते ही नहीं वास्तव में। ये जो फालतू के प्रश्न जो उस व्यक्ति में उठे जो कि प्रतिष्ठा के पीछे जा रहा था, इस प्रकार के प्रश्न उसके मन में उठेंगे नहीं, तो सभी प्रश्नों के उत्तर उसे ऐसे ही मिल जाते हैं। और जब व्यक्ति जो होता है, जब वह ईश्वर की ओर प्रगति करने का प्रयास करता है तो ईश्वर तो पहले से ही बैठा है हमारे हमारे लिए वह प्रतीक्षा ही कर रहा है कि कब हम उसकी ओर कदम बढ़ाएं। जैसे ही हम कदम बढ़ाते हैं वह हमारी सहायता के लिए आ जाता है और हमारी सहायता करने लगता है, हमें इस मार्ग में और प्रगति करने लगता है। तो जो भी मन हमारे जो भी प्रश्न हमारे मन में उठते हैं ईश्वर की प्राप्ति के प्रति, उन सभी प्रश्नों के उत्तर ईश्वर स्वयं ही हमें प्रदान करने लगता है, किसी न किसी द्वारा, या तो किसी गुरु के द्वारा प्रदान कर देगा, या संसार में जिस प्रकार की परिस्थितियां हैं उनके द्वारा हमें उनके उत्तर प्रदान कर देगा, किंतु हमारे सभी प्रश्नों के उत्तर ईश्वर स्वयं ही प्रदान करने लगता है। तो हमारे मन में फिर आगे प्रश्न उठते ही नहीं है, क्योंकि सभी प्रश्नों के उत्तर ईश्वर हमें प्रदान कर ही देता है। और ईश्वर जो है वह तो सर्वज्ञ है, सभी का ज्ञानी है, उसको सब कुछ पता है। तो जब हम ईश्वर के साथ में जुड़ते हैं तो हमारे सभी प्रश्नों के उत्तर हमें सीधे ही उपलब्ध हो जाते हैं, क्योंकि हम ईश्वर के साथ में जुड़ गए और ईश्वर जो है वो सर्वज्ञानी है, उसको सबका ज्ञान है। तो इस प्रकार से हमारे मन में फिर प्रश्न उठते ही नहीं, हमें सभी का ज्ञान हो जाता है। तो इसीलिए श्री कृष्ण ने यहाँ पे कहा कि वो जो कि सब कुछ जान लेता है, जो कि मुझे परमात्मा के रूप में जानता है, वह सब कुछ जान लेता है और इस प्रकार से जो है वह मुझे ही भजता रहता है। तो उसको सारा ज्ञान हो जाता है और वो जानता है कि केवल ईश्वर के साथ में जुड़ने में ही वास्तव में मेरा कल्याण है, अन्य किसी में भी वास्तव में मुझे संतुष्टि मिलनी ही नहीं है। तो यही बात हम सबको भी समझनी चाहिए और अपने जीवन को इसी प्रकार से जोड़ना चाहिए कि जीवन का जो हमारा क्यों है वह ईश्वर के साथ में जुड़ा हो, ना कि क्षर वस्तुओं के साथ में जुड़ा हुआ हो। तो आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्ते।